दोस्तों, अगर आपको एक्शन मूवी देखे काफी समय हो गया है तो इस समय tiger 3 से बेहतर और कोई दूसरी फिल्म नहीं है। दोस्तों, करीब ढाई घंटे की इस फिल्म को देखकर आपको मजा आ जाएगा। और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इमरान हाशमी इस फिल्म में विलन के रोल में हैं, जिनका रोल एकदम दमदार लग रहा है। और दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इमरान हाशमी ने अब तक की जितनी भी फिल्में की हैं उन सभी में उन्होंने चुम्मा चाटी के ही सीन सबसे ज्यादा किए हैं। लेकिन दोस्तों, इस फिल्म में आपको इमरान हाशमी एकदम अलग किरदार में नजर आने वाले हैं। तो दोस्तों, इस फिल्म को आप अपने पूरे परिवार के साथ भी देख सकते हैं। दोस्तों, इस फिल्म में इमरान हाशमी यानी आतिश रहमान टाइगर को अपना एक मिशन करने के लिए मजबूर कर देता है, जिसकी वजह से टाइगर पूरे वर्ल्ड में बदनाम हो जाता है और इसी बेस पर ये पूरी फिल्म है। तो दोस्तों, आतिश रहमान किस तरह से टाइगर को अपना मिशन करने के लिए मजबूर कर देता है और टाइगर बाद में इन सभी चीजों से कैसे निकलता है, आज मैं आपको इसी की कहानी एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, इस फिल्म की शुरुआत 1999 से होती है, जिसमें जोया के बचपन को दिखाया जाता है, जो अपने पिता के साथ फाइट की प्रैक्टिस कर रही होती है। यहाँ पर पता चलता है कि जोया के पिता लंदन में रहते हैं, जिनका नाम नजर है और नजर एक एएसआई एजेंट है और ये आदमी जोया को भी अपनी ही तरह बनाना चाहता है ताकि वो देश के काम आए। इसके बाद जब नजर कार से कहीं जाने वाला होता है तो उसकी कार ब्लास्ट हो जाती है, जिसे देखकर जोया चौंक जाती है। अब नजर के मरने के बाद इमरान हाशमी यानी आतिश रहमान मिलने के लिए आता है, जो कहता है कि तुम्हारे पिता मेरे गुरु थे, इसलिए अब आतिश रहमान जोया को आगे के लिए ट्रेन करता है और उसका मेंटोर यानी उस्ताद बन जाता है। और इसी के बाद से जोया आईएसआई में शामिल हुई थी। अब कहानी प्रेजेंट में आती है, जहाँ पर रॉकी चीफ मैथिली मेनन टाइगर से बात करते हुए कहती है कि हमारा एक साथी गोपी तालिबान पर दो साल से नजर रखे हुए था, पर कुछ दिनों से उसकी कोई खबर नहीं आई है, इसलिए हो सकता है कि वो पकड़ा गया हो, इसलिए अब उसकी जान बचाना हमारा फर्ज है। अब इस मिशन का नाम रखा जाता है टाइम पास और टाइगर मिशन के लिए चल देता है। इसके बाद टाइगर को गोपी की लोकेशन मिल जाती है और वो गोपी के पास पहुंच जाता है, जहां पर वो लोग गोपी को बुरी तरह से मार रहे होते हैं और जैसे ही वो लोग गोपी को जान से मारने वाले होते हैं, वैसे ही टाइगर वहां पर पहुंच जाता है और उसे बचा लेता है। लेकिन टाइगर के लिए गोपी को बचाना इतना भी आसान नहीं था, इसलिए टाइगर उन सबकी कुत्तों की तरह धुनाई करके गोपी को बचाकर इंडिया में ले आता है। अब गोपी टाइगर को एक सीक्रेट बताता है कि अब पाकिस्तान कुछ बड़ा करने वाला है और हम में से एक डबल एजेंट उनसे मिला हुआ है जिसका नाम जोया है। इतना कहकर गोपी दम तोड़ देता है, लेकिन इस बारे में सुनकर तो टाइगर के जैसे होश ही उड़ जाते हैं, क्योंकि जोया कोई और नहीं बल्कि टाइगर की ही बीवी थी। इसलिए अब टाइगर अपनी बीवी जोया और अपने बेटे जूनियर से मिलने के लिए घर चला जाता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि टाइगर के लिए उसकी फैमिली ही सब कुछ है। लेकिन गोपी के मुंह से जोया का नाम सुनने पर टाइगर हर बार उस पर शक करता रहता है। इसलिए टाइगर अब जोया की हर हरकत पर नजर रखे हुए था कि पता तो चले वो क्या कर रही है। अब एक दिन टाइगर और जोया न्यूज देख रहे होते हैं, जिसमें पाकिस्तान की प्रधानमंत्री भारत से शांति की बात कर रही होती हैं और इस बात पर जोया टाइगर से कहती है कि शांति की इस बात से पाकिस्तान की आर्मी इसे मार न दे।
क्योंकि पाकिस्तान की सत्ता वहाँ की आर्मी ही चलाती है। इसके बाद टाइगर के पास मैथिली मेनन का फोन आता है, जो टाइगर को जिब्रान नाम के आदमी के बारे में बताती है कि वो गोपी को पाकिस्तान के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन देने वाला था, पर गोपी तो अब नहीं रहा और जिब्रान भी एक्सपोज हो चुका है, इसलिए उसकी जान को भी खतरा है। इसलिए अब टाइगर को मिशन मिलता है कि उसे जिब्रान को बचाना है और वो सीक्रेट इन्फॉर्मेशन को पता करना है। इसलिए अब टाइगर अपना पूरा हुलिया बदल कर पहुंच जाता है और यहाँ पर टाइगर देखता है कि जिब्रान को मारने के लिए यहाँ पर कई लोग आए हुए हैं। इसलिए अब टाइगर जिब्रान को बचाने में लग जाता है, लेकिन बाद में एक बंदा बाइक पर आता है जो ताबड़तोड़ गोलियां चला रहा था, लेकिन टाइगर उसे बाइक से गिरा देता है। तभी उसका हेलमेट हटने के बाद पता चलता है कि वो कोई और नहीं बल्कि जोया ही है और उसे देखकर टाइगर भी हैरान हो जाता है कि ये यहाँ पर कैसे पहुंची और ये यहाँ पर क्या कर रही है। लेकिन जोया टाइगर को नहीं पहचान पाती क्योंकि टाइगर ने तो अपना पूरा ही हुलिया बदल रखा था। इसके बाद जोया और टाइगर में काफी देर लड़ाई होती है और फिर अंत में टाइगर अपना चेहरा दिखाता है, जिससे दोनों शांत हो जाते हैं। लेकिन पीछे से एक बंदा टाइगर को मारकर उसे बेहोश कर देता है और जब टाइगर की आंखें खुलती हैं तो वो अपने आप को बंधा हुआ पाता है और उसके सामने स्क्रीन पर आतिश रहमान आता है और टाइगर उसे देखते ही कहता है कि तू अभी तक जिंदा है, यानी ये दोनों एक दूसरे को पहले से ही जानते थे। अब हम देखते हैं कि आतिश ने जोया और जूनियर दोनों को पकड़ रखा है, जिसे देखकर टाइगर आतिश पर गुस्सा हो जाता है। अब आतिश टाइगर को 12 साल पहले की कहानी सुनाता है और अब हम फ्लैशबैक में देखते हैं कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच एक पीस समिट होने वाला था ताकि दोनों देशों के बीच शांति बरकरार रहे। लेकिन आतिश ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहता था, क्योंकि आतिश को लगता था कि इंडिया से हाथ मिलाना उसके सामने घुटने टेकने जैसा है और इस वजह से आतिश जोया से कहकर इंडिया के आर्मी जनरल को मरवाना चाहता था ताकि ये शांति प्रस्ताव पूरा न हो पाए। लेकिन जोया कहती है कि मैं तुम्हारी नहीं बल्कि पाकिस्तान की एजेंट हूँ, इसलिए मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगी जिससे पाकिस्तान की बदनामी हो। इतना सुनकर आतिश अपने आदमियों से जोया को पकड़वा देता है, क्योंकि जोया इस मिशन में उसके लिए खतरा बन सकती थी। इसलिए आतिश का ये काम आतिश की प्रेग्नेंट बीवी करने के लिए कहती है और आतिश भी राजी हो जाता है। फिर हम देखते हैं कि जोया ने इस बारे में किसी तरह से रो को इन्फॉर्म कर दिया था कि इंडिया के चीफ की जान खतरे में है, इसलिए अब टाइगर भी चीफ को बचाने के लिए निकल जाता है। अब आतिश की बीवी इन सभी पर हमला कर रही थी, लेकिन टाइगर आतिश की बीवी को ही मार देता है। इसके बाद जब इंक्वायरी बैठती है तो पता चलता है कि ये सब आतिश का ही किया धरा है, जिसकी वजह से आतिश का कोर्ट मार्शल किया जाता है और उसे जेल में डाल दिया जाता है। अब ये कहानी प्रेजेंट में आती है और अब आतिश अपनी बीवी और बच्चे का बदला लेने के लिए जूनियर को एक ऐसा इंजेक्शन दे देता है जिसका यदि एंटीडोज 24 घंटे के भीतर ना दिया जाए तो वो मर जाएगा। इसी वजह से अब टाइगर पूछता है कि तू अपना काम बता, मैं जूनियर के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। इस वजह से अब आतिश जूनियर और जोया की जान की धमकी देकर टाइगर को मिशन के लिए भेज देता है। इस मिशन में टाइगर को टर्की देश से एक ब्रीफ केस को चुराना था और इसके भीतर क्या है ये अभी किसी को पता नहीं होता और ये काम इतना आसान भी नहीं था, इसलिए अब टाइगर अपनी मदद करने के लिए राकेश को बुला लेता है और राकेश अपने साथ दो और एजेंट को भी ले आता है जो कि अपनी खुशी से आए थे। लेकिन टाइगर उन्हें काम करने से पहले ही बता देता है कि ये काम इलीगल है, पकड़े गए तो सीधा कोर्ट मार्शल होगा, लेकिन उन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। इसके बाद जोया इन सबको उस ब्रीफ केस को चुराने की प्लानिंग समझाती है, जिसको सिर्फ इन्हें पंद्रह घंटों के भीतर चुराना होगा। यहाँ जोया बताती है कि ब्रीफ केस का लॉक सिर्फ चाइनीज आर्मी की लेडी की आंखें ही खोल सकती हैं और ये लेडी फाइट में माहिर है। इस वजह से वो प्लान बनाती है कि टाइगर उस ब्रीफ केस के पास तक जाएगा और जोया एक स्कैनर की मदद से उस लड़की की आंखें स्कैन करके टाइगर को भेज देगी और फिर ब्रीफ केस उनके पास होगा। अब किसी तरह से जोया उस लड़की तक पहुंच जाती है जो वहां पर मसाज ले रही थी और दूसरी ओर टाइगर भी छत से अंदर घुस जाता है। अब यहाँ पर जोया किसी तरह से उस लड़की की आंखें स्कैन करने लगती है और इसी बीच इन दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है, लेकिन जोया भी कम नहीं थी। जोया उसे हराकर उसकी आंखें स्कैन कर लेती है और अंदर टाइगर भी सिक्योरिटी को मारकर स्कैनर का इंतजार ही कर रहा था। अब जैसे ही जोया उसे स्कैनर भेजती है, वैसे ही टाइगर उसे अनलॉक करके ब्रीफ केस को निकाल लेता है। इसके बाद टाइगर वहां पर धमाका करके बच निकलता है। अब टाइगर को तो लगता है कि मिशन तो पूरा हुआ, लेकिन वहां की पुलिस को इस चोरी के बारे में पहले ही इन्फॉर्म कर दिया गया था, जिस वजह से सभी पुलिस वाले टाइगर के पीछे लग जाते हैं। लेकिन मौका देकर टाइगर अपने साथी करण को ब्रीफ केस देकर उसे गाड़ी से उतार कर कहता है कि इसे जोया तक ले जाओ। और अब टाइगर उन पुलिस वालों को भटकाने लगता है, लेकिन जल्द ही पुलिस उसे चारों ओर से घेर लेती है, जिस वजह से टाइगर को सरेंडर करना ही पड़ता है। दूसरी ओर जोया ब्रीफ केस लेने के बाद सीधे आतिश के पास पहुंच जाती है और उससे पूछती है कि ऐसा क्या है इसमें जो इतना बवाल हो रहा है। फिर वो बताता है कि चाइना ने पाकिस्तान को कुछ मिसाइल दिए थे जिनका कोड इसी ब्रीफ केस में है और आतिश का ये प्लान था कि पाकिस्तान इस चीज के लिए हिंदुस्तान को ही गुनहगार मानेगा और फिर दोनों देशों के बीच मामला गर्म हो जाएगा। और ये सुनकर तो जोया के होश ही उड़ जाते हैं कि उन्होंने ये क्या कर दिया। हालांकि जोया का जूनियर अब सुरक्षित था। इसके बाद टाइगर जो कि पाकिस्तान के हवाले कर दिया गया था, यहाँ तक कि भारत सरकार ने भी कह दिया था कि आप जो चाहो इसके साथ कर सकते हो। इसलिए अब टाइगर के पाकिस्तान में आने के बाद वो लोग टाइगर को काफी टॉर्चर करते हैं और यहाँ पर टाइगर किसी तरह से एक डिवाइस को अपने हाथ में छुपा लेता है। इधर इंडिया में मैथिली मेनन राकेश और उसके साथी से पूछताछ कर रही थी कि टाइगर तो अब पकड़ा गया, तुम भी जेल जा सकते हो, इसलिए मैथिली उनसे वो कोड वापस लाने के लिए कहती है। अब पाकिस्तान की जेल में टाइगर से मिलने के लिए आतिश आता है, जो बताता है कि उस चोरी के बारे में पुलिस को मैंने ही बताया था ताकि तू पकड़ा जाए, बाकी वो कोड तो मेरे ही पास पहुंच गए, लेकिन तेरा जूनियर और जोया अब सेफ है। लेकिन यहाँ पर पता चलता है कि आतिश से पाकिस्तान का चीफ भी मिला हुआ है और आतिश टाइगर को कहता है कि अब तुम्हें कल ही फांसी दे दी जाएगी, बस थोड़ा और इंतजार करो। इसके बाद टाइगर उस चुराई हुई डिवाइस से कोई जुगाड़ करके वहाँ पर ब्लास्ट कर देता है और वहाँ से आर्मी वालों को मारकर वहाँ से भागने लगता है। लेकिन वो जाएगा कहाँ, नीचे तो गहरी खाई है और इस वजह से टाइगर को आर्मी वाले दोबारा घेर लेते हैं और तभी एंट्री होती है पठान की, जिस वजह से पठान और टाइगर मिलकर पाकिस्तानी आर्मी को कुत्तों की तरह धो देते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं। इसके बाद पठान वापस इंडिया के लिए निकल जाता है और टाइगर पाकिस्तान की ओर, क्योंकि टाइगर को आतिश की सारी प्लानिंग समझ आ गई थी। फिर टाइगर पाकिस्तान में हसन नाम के एक लड़के से मिलता है, जिसके बारे में पता चलता है कि ये तो वही लड़का है जिसे टाइगर ने एक था टाइगर मूवी में एक बॉम्ब से बचाया था और टाइगर और जोया ही दोनों ही हसन की पढ़ाई का खर्चा उठाया करते थे।
अब हसन बड़ा होकर एक हैकर बन चुका है, इसलिए वो टाइगर की बात जोया से करवाता है। फिर टाइगर देखता है कि जोया के साथ राकेश और उसके दो साथी तो हैं ही, बाकी दो एएसआई के एजेंट भी हैं जो कि जोया का ही साथ दे रहे थे। अब टाइगर उन सबको बताता है कि आतिश पाकिस्तान में एक बड़ी प्लानिंग कर रहा है, वो सरकार का ही तख्ता पलट करना चाहता है ताकि आतिश पाकिस्तान का अगला प्रधानमंत्री बन जाए। ये सुनकर सभी समझ जाते हैं कि अगर आतिश पाकिस्तान की गद्दी पर बैठ गया तो वॉर होने से कोई नहीं रोक पाएगा। अब टाइगर कहता है कि कल 14 अगस्त है, यानी पाकिस्तान की आजादी का दिन, और उसी दिन वहां का आर्मी चीफ प्रधानमंत्री को मार देगा, जिसकी जगह आतिश रहमान लेगा। इसलिए हमें किसी भी हाल में पीएम को बचाना है। अब इसके बाद ये लोग अपनी नई आईडी बनाते हैं और अगले ही दिन पीएम हाउस में बावर्ची बनकर चले जाते हैं। इसके बाद ये लोग अपनी अपनी पोजीशन लेकर खड़े हो जाते हैं और फिर वहाँ पर टाइगर सीधे पीएम से मिलता है और उन्हें सब कुछ बता देता है कि आतिश रहमान आपको मारकर आपकी गद्दी पर बैठना चाहता है। अब पहले तो पीएम को विश्वास नहीं होता, लेकिन जैसे ही वो गोली की आवाज सुनती है तो वो मान जाती है। असल में वहाँ का आर्मी चीफ भी आ चुका था पीएम को मारने के लिए। अब टाइगर पीएम को बचाने के लिए पीएम के साथ जोया और उसके एक साथी को एक बंकर में भेज देता है, लेकिन रास्ते में आर्मी वाले उन्हें घेर लेते हैं, इसलिए जोया और उसका साथी पीएम को बचाते हैं और सभी को मारने लगते हैं। इधर हम राकेश और करण को देखते हैं, जिन्हें आर्मी वाले पकड़ने ही वाले थे, तभी टाइगर वहां पर आकर उन्हें बचा लेता है और धमाके में सबको मार गिराता है। लेकिन इस धमाके की वजह से न्यूज वाले भी वहां पर पहुंच जाते हैं और ये न्यूज अब इंडिया में भी चलने लगती है कि पीएम हाउस खतरे में है। और अंदर हम देखते हैं कि जोया और उसके साथियों ने मिलकर आर्मी चीफ को अपने कब्जे में कर लिया है। इसके बाद अब आतिश रहमान भी पीएम हाउस की छत पर पहुंच जाता है, क्योंकि उसे तो आज ही भाषण देकर पीएम की गद्दी पर बैठना था। अब उसे जैसे ही करण मारने के लिए आता है तो आतिश रहमान उसे और उसके साथी को भी पकड़ लेता है। इसके बाद हमें पता चलता है कि जो एजेंट जोया से मिले हुए थे उसमें से एक तो आतिश का ही आदमी था, जो हर बात की खबर आतिश को दे रहा था। अब टाइगर उस आर्मी चीफ को पीएम हाउस से बाहर जाकर मीडिया को सब सच बताने के लिए कहता है, वरना टाइगर उसे जान से मार देगा। और इस डर की वजह से आर्मी चीफ भी मीडिया के पास जाने लगता है, लेकिन रास्ते में ही चीफ को गोली लग जाती है और ये गोली किसी और ने नहीं बल्कि आतिश ने ही मारी थी, क्योंकि अब आतिश का प्लान था कि वो पीएम को तो मारेगा ही और इसका सारा इल्जाम भी टाइगर पर आ जाएगा, जिस वजह से पाकिस्तान की इंडिया के साथ दुश्मनी और भी पक्की हो जाएगी और आतिश के पीएम बनने में ज्यादा आसानी हो जाएगी। अब चीफ के मरने के बाद सभी देशों में न्यूज चलने लगती है कि पाकिस्तानी पीएम हाउस में काफी गड़बड़ चल रही है। तभी आतिश रहमान लाइव आ जाता है और बताता है कि अभी भी हमारी पीएम साहिबा टाइगर के चुंगल में है। इतना ही नहीं, आतिश रहमान कहता है कि आर्मी चीफ को भी टाइगर ने ही मारा है और अब वो कहीं पीएम को जान से न मार दे, इसलिए अब रहमान कहता है कि आज मैं पीएम साहिबा के लिए उस टाइगर को मार दूंगा। इसके बाद आतिश करण को बड़ी ही बेरहमी से मार देता है और सीधा पीएम की तरफ बढ़ जाता है। अब थोड़ी देर में आतिश की आर्मी टाइगर और जोया को घेर लेती है, क्योंकि आतिश के निशाने पर हसन था, लेकिन हसन वहां पर अपने साथ पूरी आर्मी को ही उड़ा देता है। इसके बाद आतिश टाइगर को पकड़कर पीएम के पास बंकर में ले जा रहा होता है, क्योंकि आतिश जानता था कि पीएम वहीं पर मौजूद है। लेकिन जैसे ही ये लोग वहाँ पर पहुँचते हैं तो बंकर में कोई नहीं होता। असल में टाइगर का प्लान था कि आतिश और उसकी आर्मी को टाइगर बंकर में ही मार देगा और जोया पीएम को लाइव भेजकर सब कुछ दुनिया को बता देगी, और होता भी वैसा ही है। जोया टेलीकास्ट को लाइव करके पीएम को लाइव लेकर आती है और पीएम सब कुछ बता देती है कि ये सब आतिश के कारण ही हुआ है। और पीएम साहिबा कहती हैं कि टाइगर और उसके साथियों ने तो मेरी जान बचाई है। और इसके बाद टाइगर आतिश की आर्मी को मार देता है और फिर दोनों में भयंकर लड़ाई होती है। लेकिन आतिश टाइगर के सामने ज्यादा देर टिक नहीं पाता, इसलिए अब टाइगर आतिश को जान से मार देता है। यानी पाकिस्तान से ये गंदगी साफ हो जाती है और इंडिया भी बदनामी से बच जाता है। इसलिए अब टाइगर और उसके साथियों से सभी चार्जेस को हटा दिए जाते हैं और उन सबको फिर से नौकरी पर रख लिया जाता है। फिर टाइगर को जोया के साथ दिखाया जाता है और तभी वो मैथिली को फोन लगाता है और कहता है कि जब भी आपको मेरी जरूरत होगी मैं आऊंगा, क्योंकि भारत के लिए टाइगर हमेशा रेडी है। अब फिल्म के अंत में एक सीन दिखाया जाता है जहां कर्नल लूथरा एजेंट कबीर को कहते हैं कि तुम्हें एक मिशन पर जाना है जो बहुत ही खतरनाक है। यानी दोस्तों हमें वॉर टू भी जल्द ही देखने को मिलने वाली है, जिसमें ऋतिक रोशन के सामने जूनियर एनटीआर नजर आएंगे और इन दोनों को आमने सामने देखना एकदम कमाल का एक्सपीरियंस होगा। दोस्तों इस फिल्म के बारे में तो आपने जान लिया, लेकिन अगर आपने अभी तक फिल्म जाने जान, तेलगी स्टोरी जैसी बेहतरीन फिल्मों को नहीं देखा है तो चैनल पर विजिट कीजिए। तो दोस्तों हम मिलेंगे किसी और बेहतरीन फिल्म की कहानी के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।